नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से नए वीडियो में, जिसमें आज हम बात करेंगे बारडोली के सत्याग्रह की। तो <clears throat> आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, धन्यवाद। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। भारत के राजनीतिक परिदृश्य पर गांधी के पदार्पण के बाद गुजरात के सूरत जिले के बारडोली तालुके में राजनीतिक गतिविधियों में तेजी आई। यहाँ तक कि परिस्थितियाँ उस समय तनावपूर्ण हो गई जब जनवरी 1926 में स्थानीय प्रशासन ने भू राजस्व की दरों में 30 प्रतिशत तक की वृद्धि कर दी थी। यहाँ के कांग्रेसी नेताओं के नेतृत्व में स्थानीय लोगों ने इस वृद्धि का बहुत तेज़ी से विरोध किया। परिस्थिति की गंभीरता को देखते हुए सरकार ने इस समस्या के समाधान के लिए बारडोली जांच आयोग का गठन किया। आयोग ने संस्तुति की भूदर की दरों में की गई वृद्धि अन्यायपूर्ण अनुचित है। फरवरी 1926 में सरदार वल्लभ भाई पटेल को आंदोलन की महिलाओं ने सरदार की उपाधि से विभूषित किया। सरदार पटेल के नेतृत्व में किसानों ने बढ़ी हुई दरों का भू राजस्व अदा करने से इनकार कर दिया था और सरकार के सम्मुख यह मांग भी रखी कि जब तक सरकार समस्या के समाधान के लिए किसी स्वतंत्र आयोग का गठन नहीं करेगी या प्रस्तावित लगान की वृद्धि को वापस नहीं लेगी, तब तक वे अपना आंदोलन जारी रखेंगे। आंदोलन को संगठित करने के लिए सरदार पटेल ने पूरे तालुके में तेरह छावनियों की स्थापना की। आंदोलनकारियों के समर्थन में जनमत का निर्माण करने के लिए बारडोली सत्याग्रह पत्रिका का प्रकाशन भी प्रारंभ किया गया। आंदोलन के तरीकों का पालन सुनिश्चित करने के लिए एक बौद्धिक संगठन का भी स्थापना की गई। जिन लोगों ने आंदोलन का विरोध किया, उनका सामाजिक बहिष्कार किया गया। आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए भी अनेक कदम उठाए गए। के एम मुंशी तथा लालजी नारंगी ने आंदोलन के समर्थन में बम्बई विधान परिषद की सदस्यता से त्यागपत्र दे दिया। अगस्त 1928 तक पूरे देश में आंदोलन पूर्ण रूप से सक्रिय हो गया था। आंदोलन के समर्थन में बम्बई ने रेलवे हड़ताल का आयोजन किया था। पटेल की गिरफ्तारी की संभावनाएँ देखते हुए 2 अगस्त 1928 को गांधी जी भी बारडोली पहुंच गए। सरकार अब जन आंदोलन को शांतिपूर्ण एवं सम्मानजनक तरीके से समाप्त करने का प्रयास करने लगी। सरकार ने एक जाँच समिति का भी गठन किया और यह स्वीकार किया। उसके पश्चात गठित ब्लूमफील्ड और मैक्सवेल समिति ने भू राजस्व में वृद्धि को गलत बताया, इसके उपचार बताया और बढ़ोतरी में की गई तीस प्रतिशत की वृद्धि को घटाकर उन्होंने छः दशमलव ज़ीरो तीन प्रतिशत कर दी। इस प्रकार बारडोली सत्याग्रह की एक सफलतापूर्वक ऐतिहासिक जीत हुई। धन्यवाद।